हेलो स्ट्रेंट्स जो हमारे पास में टॉपिक है जो टॉपिक चल रहा था उस टॉपिक का नाम था finding particular integration, finding particular integration, method third, method third. यह topic हमारे पास में चल रहा था, method third मतलब क्या हो गया, कि जो QX के जो equal to के बात में जो मान आएगा, तो एक method था अपने पास में एक ही power AX के लिए, second method अपने किस के लिए देखे थे, sin AX या फिर cos AX के लिए, ठीक है, और third number जो अपन देखे थे, वो देखे थे, X की power N के लिए थे, यही अपन देख रहे हैं, third method जो हमारे पास में है, वो किस के लिए है, X की power N के लिए, clear है, इस से related कुछ question किये थे, अपन अन्सोल्ड में, कुछ question और करते हैं, फिर चलेंगे next method पे, देखो question क्या है, solve, solve करना है, D square minus 4D, D square, minus 5D plus 6, minus 5D plus 6, Y, equals to है हमारे पास में, X, यह question है, X की power N, तो equal to वाद में X, इसलों में क्या होगा, कि X की power 1 वाला, यहने X की power N, यहने third method हमारे पास में है, third method में पहले ही बता है था, कि यह दो formula काम में आएंगे सबसे ज़्यादा, इसका inverse, जो formula होता है, 1 plus X plus X square plus X cube and so on, और एक होता है, 1 plus X का inverse, 1 minus X plus X square minus dot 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 and so on, ठीक है, तो बस यही format हमें बनाना है, पहले terms को बनाना है, 1 plus X की ज़्यादा कुछ ही भी आ सकता है, और 1 और यह बनाना है, अपने क्या करते हैं, target ध्यान रखना, कि अगर constant है, तब तो constant को common लो, constant नहीं है, तो D की minimum power को common निकालना है, D की minimum power को common निकालना है, ठीक है, 6Y बराबर X, ठीक है, आजो solution पे, firstly, we find, complementary function, complementary function, दियावाई यह, D में तो, सहायक, समीकरण, लेने पर, यह क्या मिलेगा आपका असमें, M square minus 5 M plus 6 equal to 0, minus 2 or minus 3, यानि M square minus 3 M minus 2 M plus 6, बराबर 0, सब में वही काम करना है, बस गुननखन करना आना चीह है, इसमें से common आजाएगा M, यहां से मिलेगा M minus 3, यहां से common आजाएगा minus 2, यह भी मिलेगा M minus 3 equal to 0, फिर से common क्या आजाएगा M minus 3, और M minus 2 बराबर 0, तो M का जो मान है, वो है 2 और 3, दोनों मान है different, अता CF बराबर, C1 A की पावर 2X plus C2 A की पावर 3X, इनकल यह, Cf कमान, अकल्मेंटरिय मुक्लमें अस्थ, पावर 2X, अस्थ, यह, Cf कावर 2X, यह, Cf कमान आजाएगाम यह, Cf कमान अस्थ, तो 1 upon में FD, यानि 1 upon में D square minus 5D plus का 6, और 7 में क्या है? X, as it is, यही तो tax support income method, common लेकर कि इसको बनाना है 1 plus X या फिर 1 minus X, इसको बनाना है अपने को या तो 1 plus X या फिर 1 minus X, ये ध्यान लखो बस, 1 plus X या फिर 1 minus X, तो P I equals to 1 upon में 6 तो ले लिए common, 1 plus D square minus 5D upon में 6, ठीक है? अगर 7 में X, as it is, इसको अपने यह भी लिख सकते हैं क्या? 1 upon में 6, ये उपर जाओद क्या मिलेगा? 1 plus D square minus 5D upon में 6, square को सोरी, inverse और 7 में X, 1 plus X का inverse, जो formula होता है, वो formula पन लगाएंगे, 1 upon में 6 तो बाहर एज़ टीज है, 1 plus X का inverse, दो क्या मिलेगा formula? 1, फिर minus X, D square minus 5D upon में 6, फिर सब होई चीज है, बाहर 1 upon में D नहीं है, इसका मतलब अगर X है दो केवल एक बार ही open करना है, अगर यहाँ पर X square होता तो इसको open, दो बार open करते हैं, यानि 1 plus X plus X square, तीन बार open करते हैं मतलब, X से गुणा, क्या मिलेगा? 1 upon में 6, X minus D square by 6, X plus 5 upon में 6, 1 by 6 अब छोड़ दी है अपन, यहाँ से का मिलेगा? D square यह तो होगे X minus D square by 6, फिर प्लस 5 by 6 D, D और साथ में फिर से X, सबको कर दी है गुणा, गुणा करते हैं देखो मान क्या क्या हैगा? 1 upon में 6, X, दो बार derivative X का 0, 5 by 6, एक बार derivative यहाँ 5 by 6 यह बल्यू आगे, P I के लिए, ठेक है? Then, complete solution is Y बराबर C F प्लस का P I, Y बराबर C F प्लस P I. तो Y बराबर C F, यहाँ से अब निकाल रखे हैं, C1 E की पावर 2X, C1 E की पावर 2X, प्लस C2 E की पावर 3X, प्लस P I में आजो, 1 upon में 6, X प्लस 5 by 6, कहलो इसको पता ऐसे भी देते हैं, यहाँ से हटाते हैं 6 को, 6 को बाहर लेकर के बना देते हैं 36 है, और यहाँ बगर देते हैं 6X, यह भी ठीक है क्या, calculation है, कैसे भी कर सकते हो, आपका मन करें जैसे हैं गुमा दो calculation को, ठीक है, तो यह solution है हमारे पास में, complete solution, C F प्लस P I, ठीक है, अच्या हुआ है Please poco है कैसे हैं 26 में से फिके हैं 26 को, चलस P जज पेफु है ।ा उल्मेन 21 अनल को, यहां प्लš प्लो ऋऴरी, पास。 क्यों मैं calcium अभरे, कर दो शेम मैं 25 पलो चस्यावा किते हैं 26 solve, solve करना है, D square minus 2D plus 3, D square minus 2D plus 3Y equals to, D square minus 2D plus 3Y equals to cos X plus X square, cos of X plus X square, यह question है आपके सामने, इसको हल करना है, सबसे वही same, same है, CF तो निकलेगा है, निकलेगा, लेकिन PA में ध्यान रखना है, दो-दो method लगेगा, XC power N और साथ में sin X cos X, दो-दो method लगेगा का इसके अंदर, firstly, we find, सरप्रसम हम पूरक फलन का मान ज्याद करते हैं, firstly, we find, पूरक फलन, that means, सहायक समीकरन लेने पर, यह मिलेगा है, वासम है, M square minus 2 M plus एसका 3 वराबर 0, equal to के बाद में चाहे कुछ भी हो, हमें हमेशा 0 ही लेना है, 0 ही लेना है, clear है? अब इसका गुननखन फिर से वई चीज है, इसका फिर से करना है, गुनन खंड, क्या करेंगे, देखो इसर ज्ञान से, ठीक है ना तक, चलते हैं दराचारी के पास तो नहीं हो पाएगा, माइनस भी, प्लस माइनस, अंडर रूट, ब्सक्वाई, माइनस का एट, माइनस का एट, माइनस का एट, माइनस का एट मतलब 4 इंट 2, 4 मतलब 2, और रूट के अंदर, 2 आउटा, अपोन में 2, यह एम का जो माइनस है, वो है, 1 प्लस माइनस, रूट 2 आउटा, C F बराबर, एक ही पावर, A X, ब्रैकिट में, C 1 कोस B X, इसके लिए, प्लस, C 2 साइन, B X, दूसरे वाले पार्ट के लिए, आपके सामने है, ठीक है हैं तक, अब आजो P.I. में, P.I. में, दूसरा मेथड भी लगेगा, अब हम, विसिष्ट, समा कलन, कामान ग्याद करते हैं, P.I. वन अपॉन में, F D, यानि, वन अपॉन में, D स्क्वाइड, माइनस 2D, प्लस का 3, इदर क्या रहेगा, कोस ओफ एक्स, प्लस, एक्स स्क्वाइड, दोनों को रख दिये, अब दोनों का, अलग-अलग मेथड लगेगा, दिहान रखना, इसके लिए अलग होगा, इसके लिए अलग होगा, इसको तो अपॉन क्या लिखेंगा, वन अपॉन में, D स्क्वाइड, माइनस 2D, अब प्लस का 3 के साथ में, कोस ओफ एक्स, प्लस का 3 के साथ में, कोस ओफ एक्स, फिर प्लस, सेकिंड वाली वैल्यो, X स्क्वाइड के लिए, यही ट्रम्स, D स्क्वाइड माइनस 2D प्लस का 3, कोस ओफ एक्स स्क्वाइड, उदर आजो, वन अपॉन में, फिर से D स्क्वाइड, माइनस 2D प्लस का 3, और साथ में, X स्क्वाइड इधर वाले के लिए, यह सही दोनों, जैसा जैसा मान बता रहा था, वैसा वैसा मान अपन, पुट कर दिये, इसमें पुट करना है, D स्क्वाइड के जगा, माइनस 1, साइनस को सक्वाइड इधर तो कहता है, कि D स्क्वाइड के जगा, माइनस 1 पुट करो, तो जैसे माइनस 1 पुट करोगे, तो मान क्या क्या आएगा, cos of x as it is, फिर plus, constant को common, यानि 1 upon में 3 common, 1 plus, d square minus 2d upon में 3, साथ में x square, एक ही काम करना सब में, 2 common, 1 minus का d, और साथ में cos of x, 1 upon में 3 as it is, यह उपर जायद क्या मिलेगा, 1 plus d square minus 2d upon में 3, का inverse, और x square, और साथ में x square, ठेक है, 1 upon में 2, 1 minus d तो रहने दो, और 1 plus d और आने दो, और साथ में यहां भी क्या रहेगा, cos of x, फिर plus, 1 by 3, इसको expand कर दो, inverse है, यहनि 1 minus x, d square minus 2d upon में 3, 1 minus x, plus x square, d square minus 2d upon में 3, x square, पता हो कितने टरम्स आएगी, square है तो के बली square तक आएगी, अगर यहां पर 1 upon में d और रहता, तो एक टरम्स और लेते, जिसका नाम होता, x cube, यानि d cube, ठीक है, अच्छा, 1 plus v तो फिर उपर भी तो करो, 1 plus का d, 1 upon में 2 as it is बहार, a minus v, a plus v, a square, यानि 1 का square 1, minus d square, और d square यहां फिर से minus 1, यानि plus 1 ये 2 बना देगा, यानि 1 by 4, 1 by 4, 1 cos x, यानि cos of x, plus यहां से मिलेगा, d cos x, second वाले से, फिर plus, 1 by 3, इसके लिए देखो, 1 minus, d square by 3, minus minus plus, plus होती क्या मिले जाएगा, 2 d upon में 3, plus 1 upon में 9, a square यानि d4, plus b square, 4 d square, minus 2 a b, नि 4 d cube, और साथ में, x square, ठीक है नहीं तक, ठीक है नहीं तक, एक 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 स्टेप, आराम आराम से देखो, calculation, plus minus करना आना चीए बस, 1 by 4 तो बहार एक स्टेपी है, यहां से देखो, cos of x, d मतलब derivative, cos x का derivative मतलब, minus का, sin of x, plus, यहां से 1 by 3 as it is, x square से गुणा भी कर रहा हूं साथ में, तो x square, minus, d square by 3 x square, plus, 2 by 3 d x square, plus, 1 by 9 d 4 x square, 4 by 9 d square, और x square, यह लिखने जोरत हैंगे, मने को बताओ, 3 by derivative, x square का, 1 by derivative होगा, 2 x, 1 by और होगा, 2, तो आएगा यह नहीं 0 बनेगा, बोले कि यह तो यहां से भी मिल रहा था, यहां से बोला, d4, 4 by derivative होगा, इसका भी नहीं होगा, इसका तो होगा, यह लिखने के जोरत नहीं है, क्यों नहीं है, यह लिखने के जोरत, तो 3 by derivative तो होगा यह नहीं function का, 3 by derivative तो होगा यह नहीं function का, 1 by 4, cos x minus sin x, cos x minus sin x, plus 1 by 3, x square, 2 by derivative, x square का 2x, 2x का 2, यह minus 2 by 3, इदर आजो, एक बार derivative यह नहीं 2x, यह 4x by 3, इस वाले मा आजो, 4 बार, बोड़ चार बार तो कहा हो जाए, अगर तीसरी बार ही 0 हो रहा है, तो 4 बार तो को नहीं जोरती नहीं है, इस वाले मा आजो, दो बार होगा, d square का 2x, 2x का 2, यह 8 by 9, बस इतना ही, ब्लस 8 अपोन में 9, 1 by 4 अज़ इस, cos of x, minus sin of x, constant constant को एक सार लिख देंगे अपन, 1 by 3, चलो बाहर रहन दो 1 by 3 को तो, x square minus 2 by 3 plus 8 by 9, 9, 3, minus 6 plus 8, यह निए 2 by 9, plus 2 by 9 plus 4x by 3, देंगी, complete solution, complete y पराबर C F plus car P i, then complete solution y बराबर cf plus का pi ठीक है clear है तो y का मान क्या है हमारे पास में cf plus का pi y बराबर cf का मान क्या है यह complete यह नहीं यह की power x c1 cos root 2 x c2 sin root 2 x plus pi तो plus नहीं लिख देता हूं 1y4 cos x minus का sin of x plus 1 by 3 x square plus 2 by 9 plus 4 by 3 y x यह निकल लिखा y बराबर cf plus का pi तो यह solution मिला हमारे पास में complete solution y बराबर cf plus का p of y p of y ढूए यहीं लिए अधिए यूए लिए लिए लाओज्स का राँ यहाँ लिए लिए solve d 4 y by d x 4 d 4 y by d x 4 minus a 4 y बराबर x 4 बराबर x 4 ठीक है यह आपके सामने question है ठीक है आरो solution पर जहां से तरह में अच्छा कोई साना है covenant, firstly we find complimentary function, firstly we find complimentary function, you have d 4 minus a 4 y brother x 4, सहायक समीकरन लेने पर ठीक है सहायक समीकरन लोग दी क्या मिलेगा M4 माइनस A4 बराबर 0 सहायक समीकरन लेने बनेगा M में इसका लिख सकते हैं कि M2 का 2 माइनस A2 का 2 A2 माइनस का B2 A PLUS B A MINUS B फिर सब फॉर्मूला यह तो हैं दोरेजिटी M2 प्लस का A2 A2 माइनस का B2 A PLUS B और A MINUS B ठीक है M बराबर यहां से PLUS MINUS A यहां से MINUS A यहां से PLUS का A यह तो ठीक है क्या समझगे क्या अब है M के जो मान है वो यह वैल्यूज है आपके पास में ठीक है एक बार तो PLUS MINUS इसके लिए और एक बार PLUS MINUS इसके लिए चार मान होने चाहिए तो दो के लिए तो ही हो गया अब बागी दो के लिए यह है ठीक है अता है C F पराबर पहले दोनों के लिए इसके लिए लिखते हूँ फर्मुला माइनस A और प्लस A के लिए, C1 A की पावर माइनस AX, C2 A की पावर प्लस AX, इसके लिए A की पावर तो कुछाएगा नि, C3 cos AX, प्लस C4 sin AX, यह माना गया, Cf के लिए, इसके अकॉर्डे पर, P.I. के लिए, अब हम, विशिष्ट, समाकलन का मान, ग्याद करते हैं, अब हम, विशिष्ट समाकलन का मान, ग्याद करते हैं, ठीक है? वन अपॉन में FD, यह नि, वन अपॉन में D4 माइनस A4, X4, ठीक है? 4 में लगाना है, या तो 1 प्लस X के लिए, या फिर लगाना है, 1 माइनस X के लिए, इसमें से common लेना है अपने को, 1 प्लस X बने, या फिर 1 माइनस X बने, इसको अपन यह लिख सकते हैं, का 1 अपॉन में, माइनस का A4 को ले लिए common, माइनस का A4 को ले लिए common, यहां से मान के आएगा, यह तो 1, माइनस का A4, यह तो आगिया 1, और 1 माइनस, second value value, माइनस D4 अपन में A4, यह यह आएगा के formula, असा गुणा करें देख लो, माइनस का A4, यह से होगा तो माइनस का A4, और यह से होगा तो प्लस का D4 अपन में A4, प्लस का A4 अपन में A4, ठीक है, उपर भेज़ दो, यहनि इसको अपने क्या लिख सकते हैं, माइनस का 1 अपन में A4, यह उपर जाएगे क्या बन जाएगा, 1 माइनस D4 अपन में A4, इस क्या रहेगा, इन्वर्स और यहाँ पर रहेगा X4, अब इसकी जो ट्रम्स लोगे आप लोग, इसकी ट्रम्स अब लेने के चार बर लेना पड़ेगा, लेकि चार बर लेने के जोड़त नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ से अपने अब जीरो करता जाएगा, यहाँ से देखना कैसे है, वन अप वन में A4 तो बहार है, जिटी है, वन माइनस X का इन्वर्स, वन माइनस X का इन्वर्स, वन प्लस X, प्लस X स्क्वाइड, अब बोलो 4 तक लेने के जोड़त है क्या, यह तो D4 जब 4 बर करो गए न, 4 X Q, 8 X स्क्वाइड, 16 X, 4 बार तक तक तो होगा, यही 0 बनेगा, अब फिर साथ में क्या है, X की पावर 4, ठीक है, कर दो मल्टिप्लाई इसको, देखो मानी क्या आएगा, माइनस का 1 अपॉन में A4, X4 से गुणा होगा ती तो मिलेगा, X4 प्लस D4 अपॉन में A4, अब फिर से X4, फिर प्लस D4 अपॉन में A4 का स्क्वाइड, अब फिर साथ में X4, कर दिया दोनों से गुणा, अलग-अलग, ठीक है, दो वैल्यू क्या आएगी, माइनस का 1 अपॉन में A4, अंदर लोग पार दो क्या की बच्चेगी आपका उसमें, X4 प्लस 1 अपॉन में A4, चार बाद डेरिवेटिव, इदर देखना है, इदर कर रहा हूँ मैं, ए बार करोगे X4 का 4X3, फिर करोगे 12X2, फिर करोगे 24X, फिर करोगे 24, एक, दो, तीन, चौथी बार में आएगा 24, 24, तो 24 अपॉन में A4, ठीक है, और उसका तो हो जाएगा 0, कोई मतलब भी नहीं है, और इसको बनी लिख सकते हैं, देखो, X4 अपॉन में A4, प्लस, कॉमन लेंज और थी, इसको आज़िटी छोड़ तो, यहीं पे छोड़ तो, then complete solution, then complete solution, Y बराबर C F प्लस का P I, Y बराबर C F प्लस का P I, Y बराबर C F का 1 तो क्या है, उपर लिखा हुआ है, C1 A की पावर मिनस AX, प्लस, C2 A की पावर AX, फिर फ्लस, C3 COS AX, प्लस, C4 SIN AX, फिर फ्लस, प्लस क्यों माइनस, 1 अपाउन में A4, X4 प्लस 24 अपाउन में A4, यह रहाएं, तो यह मान किसके लिए है, Y के लिए, complete solution वाला जो Y है, उसका मान आवकास में यह है, C F प्लस का P I, ठीक है, इसी टाइप से question होने है, और देखो जैसे question, आजाओ, next question पे, solve d2y by dx square plus 2dy by dx plus y equal to e to power x, x square e की power x, minus का x square, sorry, plus x square, minus sin x, plus x square, और यहाँ से है, minus का sin of x, ठीक है, यह question है जैसे आपके सामने, इसको solve करना है आपको तो, वही format से start करना है, C F का मान निकलेगा सबसे पहले, और फिर निकलेगा P I का मान, और यहाँ से說 प्कषिन मान, और च चा हाँ और वाले, मान, ठीक संत्व. Complementary function d square plus 2d plus ka 1 y bar equals to a ki power x plus x square और minus ka sin of x सहायक समीकरण लेने पर क्या मिन जाएगा यह m square plus ka 2m plus ka 1 बराबर 0 तो यह whole square के तो formula है यह formula किसके लिए है m plus 1 का whole square बराबर 0 यहीं m के जो मान है minus 1 और minus 1 दोनों के दोनों मूल है समान दोनों के दोनों जो मूल है वो क्या है समान है तो समान के लिए फरुनल क्या बनेगा cf बराबर पुरक फलन बराबर c1 plus c2x और बाहर आएगा e की पावर minus x c1 plus c2x e की पावर minus x यह मान है cf के लिए अब आजो पी आई के लिए देखो पी आई कमान कैसे निकल लेगा अब हम विसिष्ट समाकलन कमान ग्याद करते हैं P.I. बराबर नव वी फाइंड पर्टिकुलर इंटिग्रेशन P.I. के जब मान निकालो गया तो P.I. फाइब राबर वन अपोन में F.D. यानि वन अपोन में D square plus 2D plus 1 यानि वन अपोन में D square plus 2D plus का 1 और साथ में क्या-क्या है एक ही पावर X प्लस X square और माइनस का sin X तीनों को तीनों को एजटी छोड़ती है अपन सब के लिए अलगल होगा एक पार ये इसके लिए भी जाएगा इसके लिए भी जाएगा और इसके लिए भी जाएगा सब क्या फॉर्मेट जानते हैं अपन एकी पावर X का फॉर्मेट क्या कहता है कि पूट करो D की जाएगा 1 बहुत एक्स स्क्वार फॉर्मेट क्या होता है common लेना है अपने को नीचे से constant को अगर constant है तब अगर constant नहीं है तो फिर आपको जो common लेना है वो लेना है D की minimum पावर को यानि इसको अपन देखो यह लिख सकते हैं गा 1 upon में D square प्लस 2D प्लस 1 E की पावर X फिर से किसके लिए आजाएगा 1 upon में D square प्लस 2D प्लस 1 यह आजाएगा X square के लिए और फिर minus 1 upon में D square प्लस 2D प्लस 1 और यह आएगा sin X के लिए फिर आएगा यह sin X के लिए ठीक है इसका method put करना है यहाँ पे D की जगा 1 यहाँ पे नहीं पता अपने को put करना है D square की जगा minus 1 दोनों में अपने को अलग-अलग put करना है ठीक है 1 put करोगे D की जगा 1 प्लस 1 2 1 यहने 4 1 बाई 4 E की पावर X प्लस 1 अपन में 1 ही कॉमन लेना है यहने 1 प्लस D square प्लस 2D बाद इसको एक साइसे लिख लो साथ में X square minus D square जगा minus 1 प्लस 1 हटी गए यहने 1 अपन में क्या बच्चे कहा है से के वल 2D और साथ में sin X रहेगा as T सबको adjust करके लिख दिये ठीक है ओपर भेज़ दो 1 प्लस D square प्लस 2D इसका inverse और X square minus 1 अपन में 2 1 अपन में D मतलब इसका है इसका एक बार integration समाकलान और sin X का समाकलान कहाता है minus का cos X यानि plus का cos of X अबर अरज़ेस्ट कर दो इसको 1 by 4 इकी power X plus 1 minus X D square plus 2D फिर plus X square D square plus 2D का square X square और ठीक है यहां तक तो और ट्रम्स बोला अगर cube ले तो बोला A cube B cube 0 याएगा सारा मार अब फिर है plus 1 by 2 और यहां से cos of X फिर मान क्या है 1 by 2 और साथ में cos of X solve कर दो इसको अच्छा इसके साथ में क्या X square है इसको लिखे ही नहीं इसके साथ में क्या है बाहर X square X square रहेगा जब तो तभी तो गुना होगा उस वाले से 1 upon में 4 एकी पावर X plus यह होगा X से गोना तो X square sorry X square है minus यह मिलेगा D square और X square minus 2D X square फिर plus A plus B का whole square यहनी A square यहनी D 4 X square plus B square 4D square X square 2AB यहनी 4D cube 4D cube और X square और plus 1Y2 cos of X यह यहां से ले करके यहां तक है ठीक है यहनी इसको अपने यह लिख सकते हैं क्या 1Y4 एकी पावर X plus X square as it is minus 2 bar derivative 2X 2X का 2 यह मिनस का 2 minus 1 bar derivative 2X यह मिनस का 4X 4 bar derivative यह बोला 0 यह बोला 0 2 bar derivative 2X or 2N plus ka 8 3 bar derivative यह बोला 0 और plus का यहां से 1Y2 cos X ठीक है 1 upon में 4 A की power X plus X square as it is minus 2 plus 8 plus का 6 तो plus का 6 minus का यहां से लेको मान के आएगा minus का 2 plus का 8 यानि plus का 6 minus का यहां से मिलेगा 4X ठीक है और यहां से रहेगा 1 by 2 और साथ में cost of X यह है इसके लिए value ठीक है कर दो दोनों के यह तो हो गया PI का मान complete अब आजो दूसरे वाले पर लिए रिवाड दोडिय दोड़ों से और का अब आजो दोड़ोंद 6 complete solution, क्या मिलेगा, y बराबर cf प्लस का π i, y बराबर cf प्लस π i, the y बराबर cf, n is c1 plus c2x or e की बराबर minus x plus π i, 1 by 4 e की बराबर x plus x square, minus 4x plus 6 plus 1 by 2 or cos of x, यह है complete solution, cf प्लस का π i, ठीक है? प्लस का वालाबर solve d2y by dx square d2y by dx square minus y 2 plus 5x 2 plus 5x अब जगो दो तरीक हैं करनेगी इसको चलो पहले cf तो निकालते हैं pi के दो तरीक हैं या तो 2 को ऐसे लिखनो साथ में एगी power 0x ठीक है या फिर 2 plus 5x को एक साथ ही रहने तो 2 plus 5x को एक साथ ही रहने तो आपकी मर्जी है चाहो जैसे लिखो ठीक है Firstly we find complementary function complementary function यह मिलेगा d square minus ka 1 y बराबर 2 2 प्लस का 5x 2 प्लस का 5x ठीक है सहायक समीकरन लेने पर m square minus 1 बराबर 0 m square बराबर प्लस 1 root निकालो कि तो प्लस माइनस 1 यह बराबर प्लस माइनस 1 यह मान है आपके इसके लिए ठीक है अता cf बराबर c1 a की प्लस माइनस x c2 a की प्लस माइनस x पर्टिकूलर इंटीग्रेशन ठीक है t of i equals to 1 upon में fd यानि 1 upon में d square minus 1 और 7 में 2 प्लस 5x यह बनी गया इसको अब यह लिख सकते हैं गया इधर लिख सकता हूँ 1 upon में minus 1 तो कामन लेलिए 1 minus d square और 2 प्लस का 5x minus 1 plus d square अब इसको उपर वेज़ रहे हैं पन minus 1 minus d square का inverse और 2 प्लस का 5x 2 प्लस का 5x minus 1 minus का d square का inverse 1 दोनों minus यह प्लस x कोई मत्तर ने आगित साथ 0 यह मिलेगा अब फिर से है 2 plus का 5x गुना करतो माइनस का 2 प्लस 5x दो बार derivative एक बार तो इसका 0 इसका 5x का 5 दो बार derivative 5x का 5 अच्छा देखना है तर ध्यान से यह जब d square से गुना होगा न इसके दाथ में आगिया फिर minus d square 2 plus 5x minus 2 plus 5x minus दो बार derivative इसका दो जीरो इसका दो बार derivative एक बार दो 5x का 5 5x का 5 अब दूबारा में 0 बस इस नहीं बचेगा यानि 5x प्लस का 2 अब भार गाएगा minus ठीक है यह minus का 5x और प्लस का 2 then complete solution complete solution y बार cf प्लस का pi ठीक है तो y बारबर cf c1 एकी प्लस का minus x plus c2 एकी प्लस का x minus 5x प्लस का 2 यह है complete solution y का मार ठीक है तो यह value किसके लिए है complete solution y बराबर cf प्लस का pi प्लस का Time you का भ Clay का यह है Solve d square plus 2d plus cut 2 y beraber x square plus cut 2. x square, ठीक है, आज ओ, solution पे, Firstly, we find complementary function. सर्पथम हम पूरक फलन का मान ज्याद करते हैं. सहायक समी करण लेने पर, यह मिल जाएगा आवास में m square plus cut 2m plus cut 2 बराबर 0. m के अंदर सारा change हो गया है. ठीक है? factor नहीं होगा. minus b plus minus under root b square minus 4 a c any 8 upon me 2 a any 2. Minus 2 plus minus minus 4. 2 बर, 2 iota upon me 2. यानि, minus 1 plus minus iota, cf बराबर, cf का मान, e की पावर minus x, c1 cos x, c2 sin x, e की पावर minus x तो आगी है, बाहर, c1 cos x और c2 sin x, ठीक है, c1 cos x और c2 sin x, e की पावर minus x, है ज़िट इज, c1 cos x और c2 sin x तो हुई गिया, अब हम, विशिष्ट समाकलन, का मान, ग्याद करते हैं, p of i equals to 1 upon me, d square plus 2d plus ka 2, और x square, ज्यान से रेखना, 2 बोलेना है common, 1 बनाने के लिए, यानि, 1 upon me, 2 बहार लेते हैं, बने का 1, d square plus 2d upon me 2, d square plus 2d upon me 2, अब फिर बहार रहेगा, x square, है, 1 upon me 2, 1 plus d square plus 2d upon me 2, और इसका inverse, बस formula को अब expand करना है, ठीक है, formula को सब अपने को expand करना है, formula को जैसे ही expand करेंगे अपन, तो देखो क्या-क्या मान आएगा, 1 upon me 2 बहार रहेगा, और x square जो है न, ये भी बैठा रहेगा, ठीक है, 1 by 2 बहार है ये जिटीज, 1, minus x, d square plus 2d upon me 2, 1 minus x, फिर plus x square, d square plus 2d upon me 2, इसका square, बहार इतना ही लेना है, इसी में trumps नहीं आएगी, एक ही trumps आएगी, कर दो इसको फिर से गुणा पके रहा है, 1 by 2 बहार है जिटीज, 1 minus, d square by 2, minus d, 2 से 2 कट जाएगा, फिर plus, 1 upon me 4 बहार है जिटीज, d4, d square, plus 2ab, यह नहीं 4, d, cube, अब फिर बहार आएगा, x square, सब में एक ही काम करना है, किसी में अलग नहीं करना है, 1 by 2, 1 minus, d square by 2x square, सब को भुना कर दो, minus का d के साथ में, x square, plus 1 by 4, d4, x square, plus d square, x square, plus d cube, x square, ठीक है, 1 by 2, 1 minus, 2 bar derivative, x square का 2x, 2x का 2, 2 से 2 कर जाएगा, minus 1, minus, एक बाट derivative, यानिए 2x, plus, इसका, चार बाट derivative, बोलो कहा संभा हो गया, इतो 0 आ गिया, दो बाट derivative, 2x for 2, यानिए 2, plus, तीन बाट derivative, बोलो नहीं है संभाव, ये भी हट जाएगा, 1 minus 1 भी कैंसिल हो गिया, 1 by 2, 2 को कमन भी ले लो, 2 से 2 भी हट जाएगा, यानि 1 minus x, 1 minus का x, ठीक है, इसका मन क्या होता है, यहां से मिलता है आपको बास में, x square, minus 2x, plus का 1, अपोन में 2, अपोन में 2, अपोन में 2, मीनस का x, अपोन में 2, अपोन में 2, अपोन में 2, 1 minus का x, पी आई, संपूर्ण हल, तो Y बराबर, C F का मानी यह है, E की पावर माइनस X, ब्रैकेट में C1 कोस X, प्लस, यहां से है C2, साइन X, प्लस P I, यहीं प्लस 1 माइनस X, इसको एक बाद देख लेना 1 माइनस X को, कुछ प्लस माइनस यहां साइज, इसको आना चीए था है, यहां पे, एक बाद चेक कर लेना इसके अंदर, जो भी है, इस टैप से सोलूशन निकला है, Y बराबर C1 प्लस का P I, संपूर्ण हल, ठीक है, यह था आप गास में, संपूर्ण हल का माइनस, और देखो एक क्वेस्टन, फिर नेक्ष्ट मेथड़ की दरब चलेंगे, सारे क्वेस्टन मैंने करा दिया, अन्सोल्ड गया, solve d3y by dx3 minus d2y by dx square minus 6y equals to 6dy by dx, sorry, minus का 6dy by dx, equal to है हमारे पास में, 1 plus x square, ठीक है, जहां से देखना है, यह last question है, यह example यह question है, अच्छा question है, calculation इसमें इसरी करा रहा हूँ, आज हो solution के, firstly, we find complementary function, firstly, we find complementary function, यहनि cf का माद, complementary function जब करोगे, यह बनलेगा, आपकास में, d3 minus का d square minus का 6dy equals to 1 plus x square, ठीक है, सहायक समी करन लेने पर, auxiliary equation, यह मिलेगा, m cube minus m square minus 6m बराबर 0, तो 1m तो आगिया common, तो m square minus m minus 6 बराबर 0, एक तो 0 मिल गया आपको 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 आपको, प्लस का 2m, minus का 3m, minus का 6, और 2 minus 3m, minus 1, ठीक है, अब minus का 6, बराबर 0, m तो common है ही, m plus 2 minus 3, m plus 2, बराबर 0, तो m plus 2, m minus 3, बराबर 0, m बराबर 0, minus 2 और 3, cf बराबर, ती नो different है, अलग-अलग मान है, यह c1 a की पावर x, यह c1 बास इतना है, plus c2 a की पावर minus 2x, plus c3 a की पावर 3x, c3 a की पावर, यह निकालिये अपन, cf का मान, ठीक है, जो जानते थे हमनों format लगा दिये, factor कर दिये, factor हो गए ठीक है, नहीं हो आफेक्टर, तो धराचारी के बास में अपन जाते हैं, अब हम विशिष्ट समाकलन का मान ग्याद करते हैं, विशिष्ट समाकलन का मान ग्याद करते हैं, यह हमें निकालना है, निकालना क्या मान ग्याद करना है, फाइंड करना है, ठीक है, P of I equals to 1 upon me Fd, एक d तो common ले सकते हैं, यानि d, d square minus d, minus 6, और साथ में है 1 plus x square, साथ में है 1 plus x square, ठीक है, P of I equals to, फिर सब बही चीज़ है, या तो d को पहले ही हटा दो, या तो d को सबसे last में हटाओ, आपकी मर्जी है, पहले d हटाओ तो इसका एक बर करोगे समाकलन, ठीक है, लास्ट में हटाओ तो d को बस operate करना है, इस d को मैं मान लों सबसे last में हटाना चाहता हूँ, तो d तो है, यह minus का 6d और common ले लिए, 1 upon में यह तो मिल गया 1, minus d square minus का d upon में 6, अब फिर साथ में 1 plus x square, देखो यह आएगा क्या मान, अच्छे से देखो, कोई calculation गलता मत करते ना, इसको यह भी लिख सकते हैं क्या, 1 plus minus एक और बाहर निकाल लिया, d plus minus एक और देखो, देखो इसको अपने यह लिख सकते हैं क्या, अगर एक साथ अपने लिखना चाहें तो, d minus d square अपन में 6, और 1 plus x square, यह ठीक है क्या, minus बाहर ले लिए, यह तो बनेगा d, minus लेंगा d square by 6, इसको अपने यह भी लिख सकते हैं क्या, minus का 1 upon में 6d तो रह गया बाहर, यह उपर जाएगा तो क्या मिलेगा, 1 plus d minus d square upon में 6, इसके लिए inverse और साथ में 1 plus x square, साथ में 1 plus x square, उपर जाएगा तो inversi बने गए, ठीक है, minus का 1 upon में 6d, यह अवली टम से ज़िए, एक प्लस, एक माइनस, यानि 1 minus x, यानि d minus d square upon में 6, 1 minus x, प्लस x square, प्लस x square, d minus d square upon में 6, x square, फिर minus, बाहर d आ गया, तो इससे एक टरम्स extra लिन नहीं है आपको, प्लस x square, minus x cube, अभी पता से जाएगा क्यों लेते हैं, x cube, अब बाहर आएगा 1 plus x square, हलाकि इसमें ने काम की केबल, आपको एक ही टरम्स आएगी बस, अपने काम की जो टरम्स है, वो केबल एक ही टरम्स आएगी, बागी तो काम में भी नहीं लेंगे अपन, minus 1 upon 6d, 1 minus d by 6 plus a d by 6 plus d square by 6 plus 1 upon 36d square minus 2ab, यहिने d cube plus b square, यहिने b 4 minus, अब ध्यान से देखना, साइट टरम्स में लिखने ही जोड़ती हैं, यह क्यों मेहनत करें रिवस्ती, a cube, 3 बाए d cube मिलेगा, d cube आएगा यहां से, x square का 2x, 2x का 2, 2 बार तक तो ठीक है, 3 बार तो 0 मिलेगा, b cube, बोलब b cube कहां और सम्भब नहीं है, अच्छा, एक upon में d भी बैठा हुआ, जब d का भी द्यान रखना, यानि d cube, a cube यानि d cube, d cube मानी d, यानि एक टरम्स आएगी, माइनस का 1 अपॉन में, 2, 1, 6, ब्रैकेट में देखो, a cube, d cube तो नहीं आएगी कभी भी, 3, a square, b, यानि d square, d4, d cube नहीं लेंगे काम में, 3, a, b square नहीं लेंगे काम में, क्यों यह टरम्स आएगी काम में बस, यानि d cube यहीं से, और बाहर है, 1, प्लस, x square, calculation है न बस इसके अंदर, बस आएगी काम में, bracket में, d को भेजी देंगे अंदर, भेज जैते हैं अंदर, minus का one upon में six को रहन दिये बाहर, d को भेज जैते हैं अंदर, प्लेटरम्स आएगी d, अच्छा d क्यों आएगी, one upon में d, नीचे जारा सब इसाथ में, minus one upon में six, d d cancel हो जाएगा, plus d by six, plus, एक d तो cancel कर देगा, याएगी d अच्छारा सब्सक्राइगा, d अच्छारा सब्सक्राइगा, minus 236 को cancel कर देगा, याएगी minus 18, याएगी d square गा 18, plus, एक d तो cancel कर देगा, याएगी d 3, तो plus d 3, अच्छारा में 36, minus d q, एक अंदर से आएगा d, तो उपर बचेगा d square, minus का d square अच्छारा में, 1 plus x square, ये बाहर आपका आश्में, as it is, ठीक है, minus का 1 upon में 6, 1 plus x square सब्सक्राइगा, याएगी 1 upon में d, 1 plus x square, minus, 1 upon में 6, 1 plus x square, ठीक है, plus d upon में 6, 1 plus x square, plus d upon में 36, 1 plus x square, minus d square upon में 18, 1 plus x square, plus d q by 36, 1 plus x square, minus d square by 2, 1 plus x square, ये साइसारे वेल्यू, ये भी ठीक है क्या, सब को अंदर भेज दिये, और उसका, मान निकाल रहे हैं, बस अपकर, अब देखो, इसको अपन solve करेंगे, जहां पर one upon में d है, वहां पर तो एक बार करेंगे integration, जहां पर one upon में d है, वहां पर करेंगे एक बार integration, अब जहां पर दी है, वहाँ पर करेंगे एक बार derivative जहाँ पर उपर D है वहाँ पर करेंगे एक बार derivative नीचे वाले D का integration उपर वाले D का derivative पलस माइनस देखते रहना कहीं भी कुछ देखना है इदर माइनस वन अपर उपर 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 शीक्स तो भार एज़िटीज है इसका integration वन का तो एक्स प्लस एक्स स्कॉरर का integration एक्स क्यूब आइट्री ठीक है माइनस वन अपर में 6 और 1 ट्लस X स्कॉरर अपर में 6 एक बार derivative एक बार derivative तो वन का तो 0 X स्कॉरर का 2 X x plus 1 upon 36, एक बार भी इसका भी derivative, यानि 2 x, minus 1 upon 18, 2 बार derivative, 2 x और 2 x का 2, 3 बार derivative बोला कहां करोगे, 0 आयेगा, minus फिर से दो बार derivative, 2 1 6, or 2 x, or 2 x का 2, minus का 1 upon 6, x plus x cube by 3, minus 1 by 6, 1 plus x square, plus x upon में 3, plus x upon में 18, minus 1 upon में 9, minus 1 upon में 81, 1 upon में 81, x की terms देखो कहां कहां साहेगी, x की terms मात्र, एक तो यहां से रहेगी, यानि minus का x upon में 6, यह जब इसके होगा, x की terms और कहां से आएगी, यहां से नहीं आएगी, x की terms एक यहां से आएगी, यहीं माइनस का x upon में 18, minus का x upon में 108, और x की terms कहीं से भी नहीं है, यानि एक तिसको देखा जाए ना, 108 अपन लेंगे, 108 का मान अपन यहां पर रखेंगे इसके अंदर, तो यह value ठाग इसके अंदर put करना है, तो यह वाली value अपने को put करनी है इसके अंदर, ठीक है, तो इसको पूरे को अब आपको solve करना है, तो solve करके अपने बास में जो result आए हो क्या आएगा, मानस का 25 upon में 108 कर लेने इसको, 25 upon में 108 और साथ में x, x square by 36, plus x square by 36, minus 1 by 18 x cube, 1 by 18 x cube, और plus एक अचर, हमें उसको solve भी करने की ज़रूवत नहीं है, then complete solution, y बराबर cf plus का pi, यह समाझ जो आएगे क्या लिए एक अचर, कुछ constant मान आएंगे, उससे हमें मतलब नहीं है, कुछ constant मान आएंगे, उससे हमें मतलब नहीं है, ठीक है, तो y का मान क्या निकलेगा, cf plus का pi, इस तरीके से अपने क्या मिल जाए गए हैं से, some code नहीं हल मिलेगा, cf का मान और pi वाले मान को add कर दो, ठीक है, इसी टाइप सी साथ सारे question हमें solve करने हैं, अब हम next method स्टार्ट करेंगे, अब हम next method स्टार्ट करेंगे, वो करेंगे next class में,